नमस्कार दोस्तों, मैं DEEPAK RAI फ्रॉम इलाहाबाद फिर से आप सभी छात्रों का अपने YouTube channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI में हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों। और आज मैं आप लोग के लिए जो टेस्ट सीरीज लेके आया हूं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपकी जो भौतिक विज्ञान में मात्रक इकाइयों से एक से दो, दो क्वेश्चन ग्रुप सी की भर्तियों में, चाहे आप UPSSSC की हिस्ट्री उठाकर देख लीजिए, पूछा गया है। तो आज के पेपर में मैंने मैक्सिमम इंपॉर्टेंट जो आपकी इकाइयाँ होती हैं वो मैंने कवर किया है और मैं ये गारंटी के साथ कहता हूँ कि आज के वीडियो के बाहर से कोई क्वेश्चन शायद ही मात्रक का है, क्योंकि सारे क्वेश्चन मैंने समाहित कर लिए हैं और जो भी छूटा होगा नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को लेकर आऊँगा। तो दोस्तों आज के वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन छात्रों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। दोस्तों चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है आज के पेपर में। तो दोस्तों ये रहा आज का आपका टेस्ट पेपर जो कि आधारित है सामान्य विज्ञान के भौतिक विज्ञान से मात्रक और इकाइयों से। देखिए पहला क्वेश्चन इसमें क्या है आपका, शक्ति का मात्रक है। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। चार ऑप्शन है, आप सोचिए, मैं थोड़ा टाइम ले रहा हूँ बताने में क्योंकि कई छात्रों ने कहा कि सर थोड़ा समय दीजिए या पूरा आप ऑप्शन पढ़ा कीजिए। तो फिलहाल शक्ति का जो मात्रक है वो है ऑप्शन आपका बी वाट, ठीक है। दूसरा देखिए प्रकाश वर्ष होता है। प्रकाश वर्ष क्या है? वह वर्ष जिसमें सूर्य का प्रकाश अधिकतम रहता है, वह वर्ष जिसमें कार्यभार हल्का रहा हो, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को कहा जाता है प्रकाश वर्ष। तीसरा देखिए कार्य का मात्रक है। अब देखिए कार्य का क्या मात्रक है, कार्य का जो मात्रक है इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए। दोस्तों देखिए ये क्वेश्चन देखने में बहुत सिंपल लग रहे हैं, लेकिन जब एग्जाम में आते हैं तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन हो जाती है कि यार इसका क्या मात्रक है, हमने तो रिवीजन ही नहीं किया। ऐसे क्वेश्चन को हम लोग थोड़ा हल्के में ले लेते हैं कि यार ये आएगा तो चलो कर ही लेंगे, लेकिन आज के वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक, जितने भी क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके अलावा जो दो चार छूट गए होंगे मैं नेक्स्ट वीडियो में ले लूँगा, लेकिन मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि ये क्वेश्चंस आपके इसके बाहर क्वेश्चन नहीं आने वाले। अगर मात्रक में की बात आए, अगर मात्रक के सेक्शन से क्वेश्चन आता है तो। चौथा देखिए बल का मात्रक है। अब देखिए बल का मात्रक, तो बल जो मापा जाता है वो है ऑप्शन सी न्यूटन। प्रकाश वर्ष निम्नलिखित की इकाई है। अब देखिए वहां पर प्रकाश वर्ष क्या है, प्रकाश वर्ष एक वर्ष में चली गई, ठीक है आपकी वो है, तो यहाँ पर जो क्या है दूरी, तो प्रकाश वर्ष आपकी है ऑप्शन फाइव, पांचवे का डी दूरी।
नेक्स्ट देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये क्वेश्चन यहाँ तक कि लोक सेवा आयोग में भी पूछा, UPPSC में भी आ चुका है और UPSSSC के अगर ग्रेजुएशन लेवल के पेपर की बात करें तो वहाँ भी बनता है, और साथ ही साथ थोड़ा टफ लेवल पेपर बनाने के लिए ग्रुप सी में भी ऐड कर सकते हैं। एक पार्सेक, देखिए पार्सेक क्या है, तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक है, इसमें बराबर है, एक पार्सेक कितने के बराबर होता है प्रकाश वर्ष। तो अब देखिए इसमें आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी 3.25 प्रकाश वर्ष, यानी एक पार्सेक बराबर 3.25 प्रकाश वर्ष, और पार्सेक क्या है, तारों संबंधी दूरी मापने का मात्रक है। अगला देखिए, माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है। अब बताइए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होगा। अब जैसा कि आप जानते हैं कि एक सेंटीमीटर बराबर होता है 0.39 इंच, ठीक है, एक सेंटीमीटर बराबर होता है आपका 0.39 इंच। तो अब माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होगा, तो आपका सेंटीमीटर से आप इसको गुणा करने पर ये आपका प्राप्त होगा इंच। नेक्स्ट देखिए, एम्पियर मापने की इकाई है। अब देखिए एम्पियर से क्या मापा जाता है, तो एम्पियर से मापा जाता है आपकी ऑप्शन बी विद्युत धारा। निम्नलिखित एसआई यूनिटों में कौन सी सही सुमेलित नहीं है दोस्तों। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आप लोग के लेकर आया हूँ। नौवा देखिए, तो कार का जूल मात्रक, बल का मात्रक न्यूटन, द्रव्यमान का किलोग्राम, दाब का डाइन। तो अब यहाँ पर देखिए क्या पूछ रहा है आपका एसआई यूनिट, ठीक है, आपका एसआई यूनिट पूछ रहा है। तो यहाँ पर ये जो सुमेलित नहीं है वो है दाब डाइन, ये सुमेलित नहीं है, जबकि दाब का एसआई मात्रक होता है आपका पास्कल, ये होता है आपका दाब का एसआई मात्रक होता है पास्कल, याद रखिएगा। एक पिकोग्राम बराबर होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। एक पिकोग्राम, तो एक पिकोग्राम बराबर होता है दसवें का राइट आंसर है, आप देख लीजिए, जिनको आता है बहुत ही अच्छी बात है, नहीं आता है आज मेरे वीडियो के जरिए जान लेंगे। दसवें का राइट आंसर है ऑप्शन सी टेन की पावर माइनस वन टू ग्राम के, ठीक है, एक पिकोमीटर पिकोग्राम बराबर होता है। ग्यारहवा देखिए, पास्कल इकाई है। अब देखिए पास्कल किसकी इकाई है, पास्कल से क्या मापा जाता है, तो पास्कल से मापा जाता है ऑप्शन बी दाब की इकाई है। नेक्स्ट देखिए, लंबाई की न्यूनतम इकाई है। अब लंबाई की जो इकाई तो मैक्सिमम कई होती है, लेकिन यहाँ पर पूछा जा रहा है लंबाई की सबसे न्यूनतम, जहाँ से स्टार्टिंग मान लीजिए होती है वहाँ से क्या इसकी न्यूनतम इकाई है, तो राइट आंसर है ऑप्शन डी फर्मी मीटर।
एक माइक्रॉन बराबर है, अब देखिए एक माइक्रॉन बराबर आपका होता है ऑप्शन बी टेन की पावर माइनस फोर ग्राम। और दोस्तों जो मैंने साइंस का जो पहला टेस्ट पेपर बनाया था विज्ञान और उसकी शाखाएं, अगर आप में से किसी छात्र ने ना देखा हो तो मैंने उसको प्लेलिस्ट, सारे टेस्ट पेपर की प्लेलिस्ट अब से जितना तक मैंने इस सीरीज़ की प्ले बनाई है वीडियो, सबकी मैंने प्लेलिस्ट बना ली है। आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी टेस्ट नाम से प्लेलिस्ट है, आप उसको ओपन करेंगे तो मेरी अब तक की स्टार्टिंग से लेकर जितनी भी वीडियो मैंने बनाई है सब आपको एक जगह मिल जाएंगी। क्योंकि बहुत छात्रों का सवाल था कि सर आपकी सारी वीडियो कैसे मिलेगी, तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है। चौदहवा देखिए, तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है। अब देखिए अक्सर आप लोग ये टीवी में समाचार सुनते होंगे, न्यूज़पेपर में देखते होंगे कि जो पेट्रोल की कीमतें हैं बैरल में, प्रति बैरल इतना कम हो गया, प्रति बैरल इतना ज़्यादा हो गया। तो अब बैरल में, एक बैरल में कितने लीटर होते हैं, तो यहाँ पर देखिए एक बैरल में आपके लीटर होते हैं 159 लीटर इक्वल टू 1 बैरल होता है। पंद्रहवा देखिए, क्यूसेक से मापा जाता है। अब देखिए क्यूसेक क्या है, ऑप्शन चार है जल की शुद्धता, जल की गहराई, जल का बहाव या जल की मात्रा। तो यहाँ पर क्यूसेक से मापा जाता है आपका जल का बहाव। कहते नहीं कि जैसे धारा प्रवाहित हो रही इतने क्यूसेक पानी छोड़ा गया, इस बांध से, नर्मदा नदी बांध से या वहाँ से इतने क्यूसेक पानी छोड़ा गया, तो क्या होता है, वो जल का बहाव होता है, इसको मापा जाता है। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। अब देखिए डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई, समुद्री मील नौ संचालन में दूरी की इकाई या सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। तो यहाँ देखिए आपका जो सुमेलित नहीं है वो है सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। दोस्तों मैं यहाँ आपको बता दूं जो सेल्सियस होता है उसका होता है ताप, ठीक है, सेल्सियस की जो इकाई होती है ताप होती है, और ऊष्मा की जो इकाई होती है वो होती है कैलोरी, ठीक है। यहाँ पर डाउट क्लियर हो गया। यहाँ से बहुत से छात्रों को कन्फ्यूजन होता है कि ताप और ऊष्मा को एक ही मान लेते हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन में गलती होने की संभावना है, तो मैंने यहाँ पर कन्फ्यूजन आपका आज दूर कर दिया। अब देखिए यहाँ भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूची एक नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। अब देखिए क्यूसेक, बाइट, रिक्टर, बार, ये आपके क्या है कह सकते हैं इसका इकाई, और इसकी जो किससे मापा है, दाब, भूकंप की तीव्रता, प्रवाह की दर या कंप्यूटर। अब देखिए इसका जो राइट आंसर क्यूसेक, अभी देखिए क्वेश्चन आया था क्यूसेक से क्या होता है, प्रवाह की दर, ये हो गया पहले का, तीसरा हो गया। बाइट होता है कंप्यूटर की मेमोरी से रिलेटेड होता है, रिक्टर से मापा जाता है आपका भूकंप, और बार होता है आपका दाब। तो राइट आंसर इसका हो गया तीन चार और सी का दो, तीन चार दो एक। तो यहाँ पर तीन चार दो एक देखिए क्या है, तीन चार दो एक है, ऑप्शन बी ये है इसका राइट आंसर। तो देखिए दोस्तों यहाँ कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और ये एग्जाम में पक्का आने हैं, इकाई से तो एक दो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं।
सोलहवां देखिए, डॉप्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। अब डॉप्सन की इकाई का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ओजोन परत की मोटाई को मापने के लिए डॉप्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है। अब देखिए, ध्वनि की तीव्रता जो मापी जाती है वो मापी जाती है उन्नीस का डी ऑडियोमीटर से। बीसवां देखिए, सोनार का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? सोनार देखिए एक तरह का ये है, महासागर में जो डूबी हुई वस्तुएं हैं उनको पता लगाने के लिए सोनार एक प्रकार का यंत्र होता है जो आपका कहते हैं पराश्रव्य तरंगे छोड़ता है और उससे तरंगे टकरा कर निकलती हैं, तो उससे ये पता चलता है कौन सी वस्तु है कितनी गहराई में डूबी हुई है, और ये नौ संचालकों द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। इक्कीसवां देखिए, वायु की गति निम्नलिखित द्वारा मापी जाती है। अब देखिए मोस्ट ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वायु की गति आपकी नापी जाती है, चार ऑप्शन है, wind vane, barometer, anemometer या hydrometer. Right answer option C anemometer. बाईसवां देखिए, निम्नलिखित में से किसका उपयोग अत्यधिक उच्च ताप को मापने में किया जाता है? अब देखिए जो हाई, जो ज़्यादा अत्यधिक उच्च ताप है, जैसे पंद्रह सौ या दो हज़ार के ऊपर जो ताप होती है उसके लिए एक मात्रक है, वो है आपका ऑप्शन ए पायरोमीटर। ये अत्यधिक उच्च ताप को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, ये इसका ध्यान रखिएगा। तेईसवां देखिए, पारिस्थितिक दबाव की इकाई है। पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है आपकी? जो पारिस्थितिक दबाव होता है वो बार में होता है, ठीक है। तेईस का है ऑप्शन ए बार। ऊष्मा का मात्रक है। अब ऊष्मा का मात्रक देखिए क्या है, कैलोरी, जूल, वाट, ठीक है, कैलोरी, जूल, वाट, न्यूटन। ये थोड़ा मिस्टेक है, इसको छोड़ दीजिएगा। कैलोरी, जूल, वाट, न्यूटन। तो ऊष्मा का जो आपका मात्रक, जैसा कि मैंने अभी वहाँ पर बताया था, तो चौबीस का वन ए, चौबीस का ए कैलोरी। पच्चीसवा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित एसआई यूनिटों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अब देखिए यहाँ पर एसआई यूनिट कहा जा रहा है, तो इसमें कौन सा गलत है? पहला देखिए कार्य का जूल, दूसरा बल का न्यूटन, तीसरा द्रव्यमान किलोग्राम, चौथा दाब डाइन। तो पच्चीसवें का जो है वो है दाब डाइन सुमेलित नहीं है, क्योंकि यहाँ मैं बता दूं एसआई पास्कल देखिए आपका दाब का हो, ये डाइन नहीं, एसआई पास्कल में ये नहीं होता है, ठीक है, ये जबकि होता है आपका जो सीजीएस में ये होती है इसका इकाई डाइन। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए पच्चीस क्वेश्चन तो मैंने आपको बता दिए। एज यूजुअल आप जानते हैं कि छब्बीस से लेकर तीस नंबर तक आपके लिए मैं देता हूं। इसका उत्तर मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि आप हम मुझे बताएंगे और इससे आपकी तैयारियों का भी जायजा पता चल जाता है कि आप कैसी तैयारी आपकी चल रही है। तो छब्बीसवां क्वेश्चन देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, मैं पढ़ देता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? नॉट जहाज के चाल की माप, नॉटिकल मील, नौ संचालन प्रयुक्त दूरी की इकाई, एंगस्ट्रॉम प्रकाश के तरंग दैर्घ्य की इकाई, प्रकाश वर्ष समय मापने की इकाई। छब्बीसवां देखिए, हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। चार ऑप्शन है। अब हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है ये आप मुझे बताएंगे कमेंट करके, ठीक है। अट्ठाईसवां देखिए, प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं। अब प्रकाश की तीव्रता किस उपकरण से मापी जाती है, इसका आंसर आप बताएंगे। उनतीसवां देखिए, रक्तदाब नापने का यंत्र है। अब रक्तदाब किससे नापा जाता है? चार ऑप्शन है, चार में से आपको बताने हैं। और बहुत से छात्रों ने कहा कि सर इसका आंसर आप उसी में बता दीजिए क्योंकि इसका आंसर मिलता नहीं है। तो मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि हर अगले वीडियो में मैं पिछले वीडियो का आंसर मैं दे ही देता हूँ, कमेंट करके आपको बता देता हूँ, तो मेरे हर वीडियो में आपको आंसर मिल मिल जाया करेंगे। तीसरा देखिए, दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जाता है। अब दूध का अपेक्षित घनत्व का कैसे ज्ञात किया जाता है, ये चार ऑप्शन है, ये आपको बताना है। और कल मैंने जो वीडियो अपलोड किया था भारतीय अर्थव्यवस्था का, उसका मैं चारों का छब्बीस से तीस का आंसर मैं कमेंट में पिन करके देख दे दूंगा। और जो छात्र आंसर देखना चाहते हैं वो अपना मैच करा लेंगे, उनका कौन सा गलत हुआ कौन सा सही हुआ। और जिनके चारों क्वेश्चन सही हुए उनको बहुत बहुत बधाई, उनकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है। और बने रहिए मेरे साथ, ऐसे ही एग्जाम तक तैयारी करते रहिए। और मैं ये कह सकता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मैं आप लोग के लेकर आ रहा हूँ, और शायद ही ऐसा हो कि कोई क्वेश्चन की कह सकते हैं कि क्वेश्चन तो बनते ही बनते हैं और एग्जाम के लेवल से ये क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप मुझे ट्विटर, फेसबुक पेज और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं। और इसकी जो पीडीएफ होती है मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूं। बहुत से छात्रों की इस क्वेरी रहती है कि सर आप पीडीएफ नहीं दे रहे हैं, तो आप टेलीग्राम चैनल जुड़िए, मैं वहां पर अपलोड कर देता हूं, आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर करे आपका दिन शुभ हो।